देख रहे हैं Web Samachar 24x7। Jharkhand में लॉकडाउन की अवधि की बढ़ने की संभावनाएं जो है वो प्रबल हो गई है। आपको बता दें कि झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी उच्च स्तरीय बैठक कर रहे हैं। इस बैठक से ये निर्णय जो है वो आ सकता है कि झारखंड में 15 मई तक लॉकडाउन की अवधि को जो है वो विस्तार किया जा सकता है। आपको बता दें कि झारखंड में जो डिसीजन लिए जा रहे हैं वो bihar और उड़ीसा के तर्ज पे जो है वो लिए जा सकते हैं। आपको ये भी बता दें कि केंद्र सरकार के द्वारा जो है वो एक गाइडलाइन आई हुई है और ये गाइडलाइन जो है वो सभी राज्य सरकार को फॉलो करवाना है 31 मई तक, और कोरोना के रोकथाम को देखते हुए ये गाइडलाइन जो है वो जारी की गई है। और इसके बाद जो है वो उच्च स्तरीय बैठक में माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने ये फैसला लिया है कि झारखंड में जितने भी प्रवासी मजदूर जो आएंगे बाहर से उनका रैपिड एक्शन टेस्ट किया जाएगा। जितने भी उपायुक्त हैं झारखंड में सभी को जो है वो ये ऑर्डर दिया है गया है उच्च स्तरीय बैठक के बाद कि जितने भी प्रवासी मजदूर जो है वो इंटर करेंगे झारखंड में सभी का जो है वो रैपिड एक्शन टेस्ट हो और उसके बाद जो है जिनका रिपोर्ट जो है वो निगेटिव पाया जाए उनको अपने ज़िले में जो सरकार के तरफ से क्वारंटाइन करने की व्यवस्था है वहाँ 7 दिन तक रखा जाए। ये एक बड़ा फैसला जो है वो उच्च स्तरीय बैठक में हुआ है। साथ ही उच्च स्तरीय बैठक जो है वो चल रही है जब तक हम ये खबर आपके लिए बना रहे हैं। और इस, इस उच्च स्तरीय बैठक के बाद जो है वो ये कयास लगाए जा रहे हैं कि लॉकडाउन की अवधि को जो है वो विस्तार किया जा सकता है। आपको बता दें कि bihar में भी जो है वो 15 मई तक लॉकडाउन लगा दिया गया है। और bihar में एक ऐसी व्यवस्था की गई है कि एक ज़िले से लेकर दूसरे ज़िले तक अगर कोई जाना चाहे तो वहाँ पे जो है वो पास का ज़रूरत पड़ता है और ऐसे ही व्यवस्था जो है वो झारखंड में भी की जा सकती है। इसके साथ ही मुफ्त में राशन बांटने की भी जो फैस-, जो फैसला है वो लिया जा सकता है झारखंड सरकार के द्वारा, क्योंकि bihar में भी जो है वो ऐसा ही कुछ काम किया जा रहा है। तो लगातार नज़रें बनी हुई है माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी की उच्च स्तरीय बैठक की कि बैठक के बाद माननीय मुख्यमंत्री महोदय जब बाहर आएंगे और उसके बाद जो वो फैसले लेंगे वो फैसले क्या होता है। जो कयास लगाए जा रहे हैं सभी कयासों को जो है हम आप हमने आपको बताया। साथ ही जो विभिन्न सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है, खबर यही है कि 15 मई तक जो है वो लॉकडाउन की अवधि को विस्तार दिया जा सकता है। हमने जो है वो पहले ही आपको इसके बारे में अवगत करवाया था। साथ ही जब लॉकडाउन शुरू हुआ था तब से लेके अब तक हमारी पैनी नज़र जो है वो झारखंड के लॉकडाउन के स्थिति पे बनी हुई है। जैसे ही झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी उच्च स्तरीय बैठक से निकल के बाहर आएंगे उसके बाद जो है वो झारखंड में क्या लॉकडाउन जो है वो 15 मई तक बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, इस पे जो है वो फैसला सुनाने वाले हैं। आपको बता दें कि इस लॉकडाउन में जो है वो ये भी हो सकता है कि दुकानें जो है वो 11 बजे तक ही खुली रहेगी। जैसा कि अभी जो लॉकडाउन चल रहा है इसमें दुकानें जो है वो 2 बजे तक खुली है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि जो ये लॉकडाउन होगा ये काफ़ी कड़ा होगा और इस लॉकडाउन में जो है वो दुकानें ग्यारह बजे तक ही खुली रहेगी, ये भी फैसला जो है वो आ सकता है। मतलब जैसा कि पहले दुकानें जो है वो आठ बजे तक खुली थी पहले चरण के लॉकडाउन में, उसके बाद जो है वो दुकानें दो बजे तक ही खुली रहेगी, ये फैसला लिया गया जो दूसरे चरण का लॉकडाउन था उसमें। और अब जो है वो ये फैसला लिया जा सकता है कि झारखंड में जो दुकानें हैं वो ग्यारह बजे तक ही खुली रहेगी और वो भी जिन दुकानों को जो है वो आज्ञा दिया गया है, परमिशन दिया गया है, वही दुकानें खुली रहेगी। साथ ही शादी समारोह को भी लेके फैसला कर सकते हैं माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी। आपको बता दें कि जैसा कि अभी रूल बना हुआ है कि जो भी शादी समारोह हो रहे हैं वहाँ पे पचास से अधिक लोग जो है वो शामिल नहीं हो सकते हैं, लेकिन इसके लिए भी जो है वो नया गाइडलाइंस आ सकता है। तो ये सभी मुद्दों पे जो है वो झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी जो है वो बोलने वाले हैं उच्च स्तरीय बैठक के बाद, क्योंकि ये सभी मुद्दे जो है वो झारखंड के अभी आम मुद्दे बने हुए हैं। लोगों की नज़र जो है वो टिकी हुई है, हमारी भी पूरी नज़र जो है वो बनी हुई है। जैसे ही झारखंड के माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी जो है वो मीडिया से मुखातिब होंगे, हम जो है वो खबर तुरंत ही आपके लिए लाएंगे। उसके लिए आपको करना पड़ेगा चैनल को सब्सक्राइब, नीचे लाल कलर का एक बटन होगा, उस बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बगल में एक बेल आइकन भी होगा, उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, तो जो भी नए वीडियो आएंगे इस चैनल पे उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। मिलते हैं आपसे नए वीडियो पे नए खबरों के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत thank you.